तो फाइनली पार्किंग से हम लोग आएं अंदर यहां पर एक छोटी से मार्केट है और मैंने अपनी राइडिंग जैके डिसके अंदर गुसा दी जैसे जैसे तरसे करें और बाकी यहां पर कुछ खानी किया है शॉप और इबर उटके दिखाऊंगा अजिजा कि छोटी समान है मुगल चीज़े हैं यहां पर तो देख सकते हैं तो यह वाई अंदर की मार्केट उस सेड मैंने दिखाया नहीं यहां पर छोटे-वोटे खाने का सीन तो यह देखो वाई यहां से पार्क स्टार्ट हो जाता है और यह है यहां से एंट्री यह बैक साइड एंट्री है तो भाई अभी हमें पता चला एक बंदे ने हम गायड बनके हैं मतला बोल रहता कि हमसे 700 रुपे लेगा और चारों बंदों का क्यारा भीड होगी यह वो तो अभी हमें वह एक और बंदा मिला यहां का लोकल उसने अब बोला कि ऐसा कुछ नहीं है और अभी लोकर का भी एक सिस्टम है उसमें पैसे नहीं लगते अंदर के ऐसे 50 रुपे और यह कुछ यहां पर ऐसा है जाने का सिस्टम तो वह उस राज़ते से हम लोग आए तो जैसे आप लोग यहां देख सकते हो लोकर लिखा हुआ है और वह देखो लोकर रूम दिखा होगा बीच लोगों की बीच से तो यहां पर लोकर रूम है जिसमें हम अपना समानों गरार रख सकते हैं बता दूंगा अगर उसके चार्जस हुए तो वैसे तो बाहर किसी नेकाता नहीं लगेंगे सिपर चिकटेगी बाची देखते हैं अब यहां पर आपना लॉकर जो भी है समानी आपर आ चुका और यहां का लॉकर रूम पर बैक 20 रुपे की साब से लिए तो हेलमेट का भी लोगों ने गी रहा है तो टोटल अपने छे ते तो 140 रुपे कुछ इसने लिए हम से तो ठीज है और सेफ क्या ही बोलो कुछ भी ह होता नहीं है तो यह लोकर रोम से रख के अब हम लोग यहां पर जा रहे हैं तो यहां पर कुछ ऐसी भसट हो रहते हैं हो देखते हैं कितने लंबी लाइन है क्या सिस्टम बैठता है तो बागे हम लोगों टिकेट का जुकार तो एक बंदे से करवा लिया 400 रुपे में उस अब लाइन में तो लगे हैं यहां कि भाई चेकिंग है तो बाई अपनी एंट्री तो हो चुकिया है टिकेट लेने में में दिखकत नहीं कि हमने थोड़ा एक्स्ट्रा पैसे दे थी पचास रुपे जो मनती थी हमने वैसे 400 रुपे दे दिया चारों के मिला के तो यह देखो वाई यहां से कुछ ऐसा दिखते हैं कुछ ऐसा सीन है कि चलते बनों चलते बनों दूब बहुत हो लिया तो यह देख लो भाई ताज महल इसके लिए काफी स्ट्रगल किया है लोगों ने सब की बैक में दिखकत आगी एक उच्वल की छोड़िए दिखकत मतले में में तो चलत पेट्रोल ही खता हो गया था यहां तक ही नहीं पहुच पाई फुल टंक्ती अगरा का ताज महल वैसे ठीज है क्राउड कुछ ज्यादा ठीज है चलता है इतना फ्रीली वाग तो कर रहे है तो यह वाई कुछ ऐसा वहां से एंट्री करी थी हमने और यह देखो यहां पर यह पूरा स्ट्रक्चर वहां पर भी है थोड़ा बड़ी ऐसा तो यह देखो भाई थोड़ा क्लोजर लुक जिन्हों ने भी नहीं देखा वैसे तो यह अपना ताज महल और जो अंदर जो है मेन उसका वहां पर आता है अच्छा मेरी बन रही है मेरी बन रही है मेरी व्लॉग बन रही है है तो मैं ऐसे कर देता हूं लो उससे ले लो उससे ले लो इस बंदे से तो भाई बंसे चस्वांगर एक स्लो मोशन बनाने के लिए तो कुछ ऐसा ही होता रहता है बट भाई हम थोड़े ऐसे हैं कि नहीं देते हैं तो यह अपना पूरा भू यहां से चले भाई अंदर थोड़ा तो भाई तुम लोग सोच रोगे मैं इतना पीछे क्यों आया हूं एक दम एंड पर जश्ट विकॉस में को एक टाइम लैस बनानी जोगों पता होगा ऐसे सीधा सीधा जाते है तो वह ताम लाप से बनाते हैं तो वैसे तो पोट्रेट में बनानी है में को तो पोट्रेट में भी बना देते हैं तो भाई फाइनल अंदर से एंटर कर लिया एक टाइमलेस बनाई तो मैं अंदर से वैसे नहीं दिखा पाया को अब मैं में चीज आपको दिखाता हूं चो की है यह देखते रहे नहीं यह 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 बाई अपना में चीज पर से है यहां यहां पर सिस्टम फोटोटोटोटोची च्वाले तेवर तो फैनली हम लोग काफी आगे तक आचुक है वहां से आ तक और यह देखो और पास से आज का मोसम भी वैसे ठीक है बादल भी इतने सही लग रहे हैं इस पर तो इस ट्रदल बड़ बड़ लोक तो भई रहने आते हैं आप एक एक दिन उसके बाद ही नेक्स डेप आपे जहन तो आज ही आए सु भी हुआ आप इस भी जाएंगे अब तो ऐसा कुछ क्राउड है और लो बारीज भी स्टार्ट भी दुबारा और यह और यह तेज फोन के ओपर हो रहा है अब टिप टिपा बड़ी आखाव हो रहे हैं मुसम तो हो क्या है नाइस प्लेस टो विजिट जो भी हाँ दिल्ली तो आते हैं दूर दूर से टूर टूरिस्ट वाले हम तो चलो फिर भी हमारे लिए क्या टाइस हो जिलो मीटर ही था डाइस हो नहीं हाँ डाइस हो जास पासी चलो भाई अब मैं रखता हूं फोन अंदर दूप और बारीश अलग और बढ़िया लग रहा है ओ भाई और ते प्रणा मआ अंदर दिल्ब मैं ये उस दूड़ फेलिजा मैं यें ये इनियो क्स्वोर वाग ये हमちは आदाल cus ये फिले अंदर्नी आजर में ग्सक्रिर भाईस протीकें तो अपनी फोटो शूर्ट यहां पर आने का व्लॉग में थोड़ा कंटेंट सब हो गया फिलाल और हम लोग अब जा रहे हैं वापिस तो मिलते हैं बार चल के फिर सीदा तो भाई अभी हम चारों ने एक चीज लिए यादगार के लिए ताज महल की निशानी यहां से लिए ओनली 30 रूपीस विद बार गेन चार लें पचास वोल रहे हैं तीस में करवा लिया तो भाई हम लोग वापिस आगे पार्किंग में वहां से बाहर निकलके और आलत तो व सबस्क्राइब पर अभी तक अभी तक खाये निमें बात तो यह भाई कुछ भी नहीं खाया पर फटाफट यहां पर निकल लेंगे तब अच्छे से खाएंगे एक और चैनल पूछ रहे हैं को नाम बताते हैं हाँ भी आओगे आप लाइफ में आओगे आओगे ताज मेल क कि आप पार्किंग में जो होते हैं दो भाईया रहेंगे चैनल के नाम बोट एक्स्ट्रीम हास भाई वहां से तो निकल के आगे हम लोग यहां पर हाईवे पे अंदर अंदर साहे थे आगरा से अब हमें हाईवे बगरा मिलेगी और बहुत ठक है मतलब मैं बता नहीं सकता ह यार कोई बंदा ठक जया किसी कभी मन ने खुला लेका है और इनकेस अगर यह लास्ट क्लिप रही तो भाई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दे ना चुक्क भाई बहुत मैनत चल रही है छोड़ी-छोड़ी कंटेंट के लिए बहुत मैनत और आज तो सब्सक्राइब कसम से मा कसम बहुत थट गया बता नहीं सकता वस है कि सब्सक्राइब कर रहा है दो दिन सो जाओं तो पूरी जाती है चलो यार से आप घर पी मिलते है तो वही सुवाजी चार बैस अलिए अब तक छे बजने को रहे हैं मतलब बारा गंटे से उपर ही लगा अब जाकर आया खाना आपको जाएगा पेड़ में सुबाद कुछ भी नहीं गया बस पॉल्यूशन पॉल्यूशन और कुछ नहीं देख सकते हों यहां पे आ रहे हैं एक हाई वे टोल के आगे ही यह रश्ट होता है हर तोल के अगे होते हैं वहां पे आ गया गया उसको खा पूरा पूरा से बहाँ देखो इन भाइसाब को रेश्ट करना थोड़ा लेट्स गो नो लेट्स गो